ओम पितृदेवताभ्यो नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको आठ भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूँगा, साथ ही दो महा उपाय भी बताऊँगा पितृ पक्ष के। दोस्तों, पितृ पक्ष में पितरों की पूजा का विशेष महत्व है। सभी लोग पितरों की पूजा करते हैं और पितृ भी प्रसन्न होकर के अपने वंशजों को आशीर्वाद देते हैं। पितृ पक्ष में जिस तिथि की पितरों की श्राद्ध होता है, उसी तिथि पर पितरों के नाम से ब्रह्म भोजन कराया जाता है, ब्राह्मणों को भोजन कराया जाता है, जिसे हम श्राद्ध बोलते हैं। श्रद्धा से किया गया ब्रह्म भोजन, श्रद्धा से किया गया तर्पण और श्रद्धा से किया गया पिंडदान श्राद्ध कहलाता है। वही जो व्यक्ति प्रतिदिन पितरों के नाम से तर्पण करते हैं, तर्पण का मतलब है कि पितरों को तृप्त करते हैं, पितरों को जल देते हैं, तो वह तर्पण कहलाता है। पितृपक्ष में प्रतिदिन आप नियम बना लें, पंचग्रास आपको निकालने हैं। पंचग्रास कहते हैं पहला अग्नि का, दूसरा गाय का, तीसरा कोए का, चौथा पीपल वृक्ष का, पांचवा बहते हुए जल का। ये पांच ग्रास निकाले जाते हैं। उसके बाद में अलग से कुत्ते के लिए निकाल के रखते हैं। ये आपको प्रतिदिन पितरों के नाम से निकालना है। साथ ही सायकाल को पीपल वृक्ष के नीचे आपको दीपक जलाना है, उसमें तिल डालने हैं काले और साथ परिक्रमा देनी है। सुबह के समय एक लोटे में काले तिल डालें, उसमें चावल डालें, कच्चा धागा लें, कच्चा सूत सफ़ेद वाला, ओम पितृदेवताभ्यो तर्पयंता में ऐसा कह करके हाथ में घास लेकर के और पितरों के नाम से जल देना है पीपल वृक्ष पर, और कच्चा धागा आपको सात बार लपेट देना है। प्रतिदिन गौ माता को गुड़ और तिल और हरी दुर्वा ये खिला करके आनी है और पितरों को प्रतिदिन आपको भोजन जरूर कराना है। पितरों की फोटो के सामने आपको भोजन जरूर रखना है और उनसे क्षमा याचना करनी है। ये चीज़ें आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है। पितृपक्ष में अगर आप ये कार्य करते हैं तो पितृदोष नहीं लगेगा और पुत्र धन की प्राप्ति भी होगी। अगर पितृ प्रसन्न तो आप प्रसन्न, इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। पितृपक्ष में आठ राशियां जो बहुत ही भाग्यशाली चल रही हैं। पहली है वृषभ राशि, बहुत ही भाग्यशाली चल रही है। दूसरी है मिथुन राशि, तीसरी है सिंह राशि, चौथी है कन्या राशि, पांचवी है वृश्चिक राशि, छठवीं जो राशि है वह है धनु राशि, सातवीं राशि है मकर राशि, आठवीं राशि है मीन राशि। ये राशियां हैं जो पितृपक्ष में विशेष ही शुभ रहने वाली हैं। इनके ऊपर विशेष रूप से भगवान शिव और भगवान विष्णु का आशीर्वाद रहेगा। पितरों का आशीर्वाद सभी राशि वालों को प्राप्त होगा। अपने अपने पितरों की सभी पूजा करें। और दोस्तों, अगर पितृ प्रसन्न हो गए तो आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी और जीवन में कभी भी आपको कष्ट नहीं सहना पड़ेगा। अगर पितृ नाराज़ हो गए तो कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। पितृपक्ष में कुछ सब्ज़ियाँ हैं जो बिल्कुल नहीं खानी चाहिए, जिसको वीडियो में डाल दिया है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वह वीडियो ज़रूर वॉच करें। साथ इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय, ओम पितृदेवताभ्यो नमः ज़रूर लिखें।